साथियों, आज देश हर क्षेत्र की अधिकतम संभावनाओं को हासिल करने के लिए नए तौर तरीकों से काम कर रहा है। आप जब यहां से जाएंगे, नई जगह पर काम करेंगे, तो आपको भी एक नए मंत्र को लेकर काम करना होगा। ये मंत्र है focus on quality, never compromise, ensure scalability, make your innovations work at a mass scale, assure reliability, build long term trust in the market, bring bring in adaptability, be open to change and expect uncertainty as way of life. अगर हम इन मूल मंत्रों पर काम करेंगे तो इसकी चमक आपकी पहचान के साथ-साथ ब्रांड india में भी वो अवश्य झलकेगी। मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ब्रांड india के सबसे बड़े ब्रांड एम्बेसडर्स आप ही लोग हैं। आप जो काम करेंगे उससे देश के प्रोडक्ट्स को ग्लोबल पहचान मिलेगी। आप जो करेंगे उससे देश के प्रयासों को गति मिलेगी। गांव गरीब के लिए देश जो प्रयास कर रहा है वो प्रयास भी आपके डेडिकेशन, आपके इनोवेशन से ही सिद्ध होने वाला है। साथियों, Technology किस तरह हमारी गवर्नेंस का, गरीब से गरीब तक पहुंचने का सबसे सशक्त माध्यम हो सकती है, ये बीते वर्षों में देश ने कर दिखाया है। आज चाहे घर हो, बिजली हो, टॉयलेट हो, गैस कनेक्शन हो या अब पानी हो, ऐसी हर सुविधाएं डाटा और स्पेस Technology के सहयोग से पहुंचाई जा रही है। आज बर्थ सर्टिफिकेट से लेकर जीवन प्रमाण सर्टिफिकेट तक की सुविधा डिजिटली उपलब्ध कराई जा रही है। जनधन आधार मोबाइल की ट्रिनिटी, जैम, डिजी लॉकर्स जैसी सुविधाएं और अब डिजिटल हेल्थ आईडी के लिए प्रयास सामान्य नागरिक का जीवन आसान बनाने के लिए देश एक के बाद एक बहुत तेजी से अनेक कदम बढ़ा रहा है। Technology ने लास्ट माइल डिलीवरी को एफिशिएंट बनाया है और करप्शन का स्कोप कम किया है। डिजिटल ट्रांजैक्शंस के मामले में भी भारत दुनिया के कई देशों से बहुत आगे है। भारत के बनाए यूपीआई जैसे प्लेटफॉर्म को अब दुनिया के बड़े-बड़े विकसित भी अपनाना चाहते हैं। साथियों, हाल में सरकार ने एक और योजना शुरू की है जिसमें Technology बड़ी भूमिका निभा रही है। ये योजना है स्वामित्व योजना। ये स्वामित्व योजना, इसके तहत पहली बार भारत के गांवों में जमीन और प्रॉपर्टी, घर की प्रॉपर्टी, इसकी मैपिंग की जा रही है। पहले ये काम अगर होता तो उससे भी, इसमें भी ह्यूमन इंटरफेस एकमात्र माध्यम था। इसलिए गड़बड़ियां की, पक्षपात की शंकाएं, आशंकाएं भी उसके साथ स्वाभाविक थी। आपको खुशी होगी क्योंकि आप Technology की दुनिया के लोग हैं। आज ड्रोन के माध्यम से, ड्रोन Technology का उपयोग करते हुए गांव-गांव में ये मैपिंग हो रही है और गांव के लोग भी इससे पूरी तरह संतुष्ट हैं। उनको भागीदारी के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। ये दिखाता है कि भारत का सामान्य से सामान्य नागरिक भी Technology पर कितनी आस्था रख रहा है।